बड़ी थकान सी हो गई है। थोड़ा सा भी नहीं चला जाता है। पता नहीं पेट में कैसा अजीब सा लग रहा है। मनोहर जी, सुनिए जरा। थोड़ा पानी लेते आइएगा।
लो पानी पी लो।
अरे मन्नू, तू पानी लाई है? तेरे जीजा जी कहाँ गए?
पता नहीं वो किसी काम से निकल गए हैं। पता नहीं मुझे कहाँ गए हैं। अरे मुझे बता दिया करो काम। पूरे दिन जीजा जी से क्यों बताती रहती हो?
अरे यार, तू ही पिला दे। मेरे पेट में पता नहीं थोड़ा थोड़ा मीठा मीठा सा दर्द हो रहा है। मैं वॉक करने गई थी। थोड़ी देर वॉक की और एकदम से थोड़ा थोड़ा दर्द होने लगा तो मैं आगे बैठ गई हूँ। इसलिए तो उनसे कहा था तेरे जीजू से कि आके पिला देंगे। अब तू लेके आई है तो तू ही पिला देना मुझे पानी।
ठीक है, मैं ही पिला देती हूँ। अब बस भी करो, पूरा गिलास खाली कर दिया, आप कितना पानी गम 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 कर रही हो। ज़्यादा पानी पीना भी सही नहीं है। अभी अभी वॉक करके आई एकदम से पानी मत पियो। और कोई काम तो नहीं है, नहीं मैं जा रही हूँ फिर।
अरे बैठ ना, कहाँ जा रही है? तू तो बस भागती रहती है। मेरे लिए आई है कि बस अकेले अकेले रहने के लिए आई है?
अरे तो दीदी बोलो ना, क्या काम है? मैं आपके लिए ही आई हूँ।
अच्छा सुन ना, कुछ नाश्ते में बना है क्या? क्योंकि मुझे बहुत तेज़ी से भूख लगी है। यार ना बना हो तो प्लीज़ मेरी बहन बना देना कुछ।
अभी तो कुछ भी नहीं बना है। मम्मी का फ़ोन आया था, शायद वो आ रही हैं। तो बोल रही थी कि मार्केट जाना है तो दीदी के यहाँ से होके जाऊँगी, अगर कुछ मंगाना हो तो बताएँ, मैं ले आऊँगी।
तेरी बात हुई थी क्या मम्मी से?
हाँ मेरी बात सुबह हुई थी तो वो बोल रही थी।
अच्छा चल फिर ठीक है। कुछ बना ले, मम्मी भी आती होंगी, वो भी खा लेंगी। और कुछ ना कुछ तो मम्मी बना के लेके आएँगी ही। हल्का फुल्का बना ले, दोनों लोग खाते हैं।
ठीक है, देखती हूँ।
अरे यार, देख मत प्लीज़ यार, बना लेना, बहुत तेज़ी से भूख लगी है। बेबी भी देखो कितना तेज़ी से चिल्ला रहा है, कह रहा मोची कुछ अच्छा बना के खिला दो।
हाँ हाँ आपको तो नहीं खिलाते, लेकिन बेबी को तो भाई खिलाना पड़ेगा, वो तो मेरा सबसे लाडला है।
अरे हाँ यार तो बेबी के लिए ही कर दे, मेरे लिए तो करेगी नहीं। वैसे मैं गर्मी के मारे मरी जा रही हूँ लाइट का पता नहीं क्या हो रखा है। लग रहा कहीं से कट what गई है। इन्वर्टर भी नहीं टिक रहा है, पता नहीं बैटरी खराब हो गई क्या है, समझ में नहीं आ रहा है, बहुत तेज़ गर्मी लग रही है मुझे।
अरे लिए तो बैठी हो हैंड फ़ैन, इसी को चलाओ। कितनी गर्मी लग रही है, थोड़ी बहुत हाथ पैर भी डुलाया करो।
अच्छा ठीक है, जा तू नाश्ता बना, मेरी सास बनने की कोशिश मत किया कर, जब देखो तब बस कुछ ना कुछ सिखाती रहती है मुझे। चल एक काम करते हैं, मैं भी वहीं बरामदे में बैठती हूँ। मम्मी आएँगी तो वहीं मिल लेंगे, वहीं तू नाश्ता बनाना, ठीक है?
ठीक है, चलो।
अरे वाह रे मन्नू, तो पढ़ाई के साथ साथ ब्रेकफास्ट भी बहुत मस्त बनाती है, क्या बात है।
अरे ऐसी कौन सी चीज है जो हम कर नहीं पाते हैं, पढ़ाई भर थोड़ी ना करते हैं, हम हर चीज सीखते हैं।
Good girl.
अच्छा चलो बहुत हुआ, अब जल्दी से ब्रेकफास्ट करो।
अरे माँ जी आ गई, बैठिए माँ जी, नाश्ता कर लीजिए।
अरे नहीं ठीक है ठीक है, तुम करो नाश्ता, हम कर आए हैं नाश्ता।
आंटी जी नमस्ते।
नमस्ते बेटा नमस्ते, कैसी हो, ठीक हो?
हाँ हम तो ठीक हैं, आप ठीक हैं?
हाँ बेटा ठीक ही हैं। वो सुनता बहू हम इसलिए आए थे, हम सोच रहे थे कि अब गोद भराई कर दी जाए तुम्हारी, क्या कहती हो बताओ?
हम क्या कहेंगे माँ जी, जैसी आपकी मर्जी। वैसे एक बात बताएं माँ जी, गर्मी अभी बहुत पड़ रही है, अभी तामझाम करने का हमारा मन नहीं है बिल्कुल भी, बहुत उलझन सी होती है।
अरे बेटा गर्मी सिर्फ तुम्हें भर थोड़ी ना लगती है, गर्मी भाई है सभी को लगती है। अब गर्मी के चक्कर में हम रस्में थोड़ी ना छोड़ देंगे, थोड़ी देर का काम है, अब तो सहना तो पड़ेगा ही बेटा।
माँ जी आपको लगता है मुझे इतनी गर्मी लगती है कि बता नहीं सकती हूँ आपको।
अरे दीदी आंटी जी सही तो कह रही हैं, रस्म है वो तो होनी ही है, तो गर्मी से क्या लेना देना है बताओ, जंगल में थोड़ी ना हो, घर में हो। अब रस्म थोड़ी ना गर्मी के चक्कर में छोड़ दोगी, वो तो करनी ही पड़ेगी। और मुझे लग रहा है इसीलिए मम्मी भी बोल रही थी सामान वामान लाने के लिए, इसीलिए वो भी आ रही हैं। बताया तो नहीं है लेकिन मुझे लग रहा है शायद इसीलिए है।
हाँ हाँ इसीलिए कल हमारी बात हुई थी उनकी और हमारी, वही बोल रही थी कि चलो सुनता का हम गोद भराई कर देते हैं। हमने कहा चलो इससे अच्छा क्या है।
चलो ठीक है, जैसी मर्जी कर लो।
वो तो हम कर ही लेंगे, हम पूछने थोड़ी ना आए थे तुमसे, हम बताने आए थे, ठीक है। और मनोहर कहाँ है, उससे बोले तो सामान वामान ले आए।
उनको पता है क्या सुबह से कहाँ गए हैं कहाँ नहीं गए हैं, बिन बताए निकल गए हैं। पता नहीं कैसी आदत हो गई है, थोड़ी सी छूट क्या दे दो फिर पता ही नहीं चलता कहाँ लापता हो जाते हैं। ट्रेन ट्रेन क्या हो रहा है my baby?
दीदी देखो तो मम्मी को क्या हो गया है, कैसे कपड़े पहन के आई है ये?
हाँ यार मैं भी यही सोच रही हूँ इतनी देर से, मम्मी को सच में पागल वागल तो नहीं हो गई? समधन जी नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार, बैठिए समधन जी।
<laughs> वो ये है ना कि हम बैठेंगे नहीं, और कल सुनता बिटिया की भराई की बात की थी ना आपने, हम उसी का सामान लेने के लिए जा रहे हैं मार्केट, तो आए थे, हमने सोचा कि बिटिया लोगों को कुछ लेना तो नहीं है तो पूछने आए थे। अब जा रहे हैं सामान लेने, बैठने का टाइम नहीं है, बाद में मिलते हैं, बाय बाय।
अच्छा अच्छा, सामान लेने जा रही हो। वैसे समधन जी एक बात बताएँ, अच्छी बहुत लग रही हो।
Thank you thank you so much.
Thank you so much thank you so much मत करो। ये दीदी का ससुराल है। और ये क्या वेशभूषा बना के आई हो आप? हम्म? नानी बनने वाली हो। थोड़ा तो शर्म करो मम्मी। आंटी क्या सोचेंगी?
<laughs> अरे बेटा, हम कुछ नहीं सोचते हैं। हमारी तो आदत पड़ गई है। हम सब ऐसे कपड़े देखते रहते हैं। सब कोई पहनता है, सुनता भी तो पहनती है। तो मम्मी पहन ली तो क्या हो गया? अरे माँ बाप से ही तो होता है बेटा। जैसे माँ बाप करते हैं, बच्चे वैसे ही तो करते हैं।
<laughs> समधन जी सब जानती हैं, देखो। हम्म सुनता भी पहनती है हमारी। और बेटा तुम भी तो पहनते हो, हम तुम्हें नहीं पहनाते हैं। और फिर अपनी मम्मी को ऐसे बोल रहे हो, कितनी गलत बात है।
मम्मी, हम लड़की हैं और फिर भी हम ऐसे कपड़े नहीं पहनते क्योंकि हमें पसंद ही नहीं है। और हमें आप ना जरा भी अच्छी नहीं लग रही हो। किसी को लग रही होगी नहीं, हमें ना आप फूटी आँख निभा रही हो। और ऐसे आपको मार्केट नहीं जाना है, सोच लो बुरा लगे या भला।
अरे बेटा जाने दो, क्या हो गया? मम्मी है, अब बुरा थोड़ी ना लग रहा है, उनकी तो आदत है, वो पहनती रहती हैं।
नहीं आंटी जी, आपको अच्छा लग रहा होगा, हमें अच्छा नहीं लग रहा, हमें ये कतई पसंद नहीं है ना, हम कपड़े ऐसे पहनते हैं, ना हमको अच्छे लगते हैं।
बेटा ये बात अपनी दीदी को भी समझा दो।
आंटी, हम तो दीदी को हमेशा बोलते हैं कि इन कपड़ों में से कौन अवार्ड मिलता है, ये सब घटिया कपड़े हैं। हम्म? अरे इससे अच्छा फिर कपड़े ना पहनो। अरे कपड़े पहने तो ऐसे पहनो कि लोग आपको अच्छा नहीं कह सकते हैं तो बुरा भी ना कहें। हमें ये सब नौटंकी कतई पसंद नहीं है, छोटे ज़रूर हैं हम, लेकिन खोटे बहुत हैं, हम फिर सुना देते हैं चाहे जिसको बुरा लग जाए।
अरे बेटा अभी तक तुम कहाँ थी? हम्म? पहले आ जाती हमारे घर में तो कम से कम हमारा घर तो सुधर जाता। हम्म? बताओ, कितनी समझदार लड़की है, इतनी छोटी है, फिर भी कितनी अच्छी बातें करती है। दिल जीत लिया बेटा तूने आज मेरा तो। इतनी समझदार तो मेरी बेटी भी नहीं है।
आंटी जी, बात समझदारी की नहीं है, जो बात सच है वही हम बोलते हैं। अब हम समझदार हो ना हो ये पता नहीं है, लेकिन अच्छे का अच्छा और बुरा बुरा जानते हैं हम।
<laughs> समधन जी उसकी बातों पे मत आना, वो नादान है थोड़ी, अगर कुछ कह जाए तो हम माफ़ी मांगते हैं आपसे।
अरे नहीं समधन जी, उसकी बातें हमें बुरी नहीं लगती हैं। उसने गलत बोला ही क्या है? नहीं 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 नहीं, आप परेशान ना होइए, उसकी बातें हमें बुरी नहीं लगती हैं। और ये कह रहे थे आप जाइए मार्केट, ले आइए जो सामान लाना हो, पूछ लीजिए सुनता से। वैसे हम मनोहर को भेज के मंगाने वाले थे सामान, अब मनोहर को ज़रूरत ही नहीं जाने की, आप तो जा ही रही हैं।
<laughs> हाँ, हम ले आएँगे, हम ले आएँगे। वैसे हमें नानी बनने की बहुत खुशी है, इसलिए हम सब सामान ले आएँगे, आप परेशान ना होइए।
हाँ हाँ हमें पता है आप ले आएँगे, हम परेशान नहीं हो रहे हैं, जाइए आप।
मम्मी सीधे घर जाइएगा, मार्केट तो चली ही मत जाना, अगर हमें पता चल गया तो सोच लीजिएगा, हम फिर ये भूल जाएँगे कि आप माँ हो और हम बेटी।
ए छुटकी, तू कम बोला कर, ठीक है? बहुत बोलती है, माँ है वो, और माँ से ऐसे बात करते हैं क्या?
दीदी आप चुप रहो।
अच्छा तो अब तू मुझे सिखाएगी है? अपने दीदी से ऐसे बात करेगी? तमीज नहीं है क्या? इसलिए तुझे पढ़ाया लिखाया है। हम्म? लोग क्या सोचेंगे कि माँ को जवाब दे रही है, अपनी बहन को जवाब दे रही है? हम्म?
अरे मूर्खो, अपनी बहन से कुछ सीखो। हम्म? देखो कैसी बातें करती है। न माँ को अकल है, न बेटी को अकल है। देखो सुनता, तुम्हारी छोटी बहन कितनी अच्छी बात करती है। अरे बहन तो तुम्हारी ही है, इसी से कुछ सीख लो। दूसरे से सीखोगी या कोई सिखाएगा तो तुम्हें बुरा लगेगा, अपनी बहन से सीखोगी तो बुरा नहीं लगेगा।
सुनता तो हम जा रहे हैं बेटा, कुछ मंगाना तो नहीं है? हाँ माँ, वो मेकअप का सामान लेती आना, और हम सोच रहे हैं लहंगा पहने की साड़ी पहने, हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा, जो आपका मन करे सो वो लेती आना। छुटकी को जो चाहिए वो लेती आना, और मिठाई उठाई वगैरह सब लेती आना।
इन सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, हमने मंगा लिया है।
और मुझे भी कुछ नहीं चाहिए।
ठीक है माँ, जाइए आप, जो लाना हो ले आइएगा। ओके बच्चों।
और हाँ समधन जी, जाते जाते एक बात और सुन लीजिए, दोबारा हमारे घर में ना ऐसे कपड़े पहन के मत आइएगा। आना या मत आना कभी, लेकिन इस वेशभूषे में मत आना। हम अपनी बहुओं को तो इस कप, ऐसे कपड़ों में पसंद नहीं करते हैं। अरे बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम कसे घूम रही हो, थोड़ा सा शर्म करो। हुँ? लोग आपको देखेंगे मार्केट में तो क्या कहेंगे? सारे मार्केट वाले अपना अपना काम छोड़ के आप ही को देखेंगे।
बिल्कुल सही कहा आंटी जी आपने, बिल्कुल सही कहा। यही लायक है ये, अपनी खुद की हंसी अपने हाथों से उड़वाती हैं।
छुटकी चुप रहे, वरना घर जाएगी ना तो ये मम्मी तुझे डंडों से पीटेगी। बहुत मुंह चला रही है, चुकुर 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 चुकुर, चुप ही खड़ी रहे। मम्मी है, फिर मम्मी को जानती नहीं है। यहाँ पे मम्मी दांत निकाल रही है, खड़ी है। घर अगर तू गई ना तो देख लेना, चलने लायक नहीं छोड़ेगी, मार डंडो मार डंडो शुद्ध कर देगी।
अच्छा तो हम झूठ का साथ दें, सच का साथ ना दें? मारेंगी तो मार लें, हम तो बोलेंगे।
सुनता कि बहन कितनी समझदार है, ये लड़की मुझे नहीं मिली, नहीं मैं अपने घर की बहू बना लेती। मुझे तो ऐसी एक सी एक कुलता बहुएं मिल गई कि पूछो मत, करम में हाथ धर के रोती हूँ। काश ये बहू होती मेरे घर की तो कितना अच्छा रहता।
क्या सोच रही हो समधन जी? <laughs>
कुछ नहीं सोच रहे समधन जी, आप जाओ।
ठीक है ठीक है।
ठीक है बेटा, तो फिर मैं भी जा रही हूँ, देखूँ कुछ काम वाम।
ठीक है माँ जी।
मनोहर आए तो मेरे पास भेज देना, कि माँ जी बुला रही थी।
ठीक है, भेज दूंगी। क्यों छुटकी, तुझे इतना मुंह चलाने की क्या जरूरत थी सबके सामने?
मैंने मुंह नहीं चलाया है दीदी, जो बताना था मैंने वही बताया है। मम्मी को ऐसे कपड़े पहन के धराना चाहिए, ससुराल है आपका, लोग क्या सोचेंगे? हम्म? मम्मी बच्ची है क्या, बूढ़ी हो गई है और ऐसे कपड़े पहन के घूमेंगी तो कितनी गंदी लगेंगी बताओ।
अरे चल वो सब छोड़ और बता, मेरी गोद भराई में तू क्या पहनेगी?
अरे मैं तो पहन लूंगी जो पहनना है, कौन सी मेरी गोद भराई हो रही है, आपकी हो रही है, आप बताओ आप क्या पहनोगे?
मैं सोच रही हूँ साड़ी पहन लूंगी, उसमें पेट भी दिखाई नहीं देगा और अच्छी भी लगूंगी।
अब करिए आपने अकलबंदी की बात, आप साड़ी पहनना अच्छी लगोगी।
चल तू भी पहन लेना साड़ी।
हाँ हाँ देखते हैं क्या अच्छा लगता है, जो अच्छा लगेगा वही पहन लूंगी।
ठीक है, तेरी मर्जी।
अब मैं जाऊं खाना आना की तैयारी करूं?
अरे बैठ ना यार, खाना ना बन जाएगा, अभी कौन खाना खाता है।
अच्छा आपने तो नाश्ता कर लिया, आपका पेट भर गया। हम्म, अभी हम लोग भी तो खाना खाएंगे, जीजा जी भूखे आ रहे होंगे, वो भी तो खाएंगे।
जीजा जी की टेंशन मत ले, वो बाहर से जब जाते हैं तो बाहर से खा के आते हैं, उनकी टेंशन मत ले, वो भूखे नहीं रहते कभी भी, दूसरों को भूखा रख लेंगे, खुद भूखे नहीं रह सकते।
अरे यार फिर भी कितना भी इंसान बाहर से खा के आए वो तो इसका मतलब क्या खाना नहीं बनेगा घर में? खुदा ना खास्ता ना खा के आए तब अच्छा लगता है ऐसे? भाई मैं तो नहीं ये सब देख सकती।
अरे हाँ बाबा मुझे पता है, बना लेना थोड़ी देर में, बैठो ना अभी थोड़ी देर।
ठीक है बैठी हूँ।